मूवी की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि पृथ्वी पर एलियंस ने हमला कर दिया है, जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं। इन एलियंस को मीनिंग्स कहा जाता है। ये लगातार इंसानों को हरा रहे होते हैं, इसलिए पूरी दुनिया की आर्मी इनसे लड़ने के लिए एकजुट हो जाती है। इंसानों ने एक खास तरह का रोबोटिक सूट बनाया होता है, जिस सूट का नाम एंजल ऑफ़ वार्डन है। सूट की हेल्प से इंसान एलियंस को हराने में कामयाब हो गए थे। अब दुनिया की सभी देशों की आर्मी ने मिलकर सूट की हेल्प से एलियंस पर हमला करने की तैयारी कर रहे होते हैं। इस मिशन को नाम दिया जाता है ऑपरेशन डाउनफॉल। यहीं पर हमें एक मेजर केस को दिखाया जाता है, जो पब्लिक अफेयर ऑफिसर होता है, जो लंदन में एक कर्नल से मिलता है। तो कर्नल उसे बताते हैं, हमने ऑपरेशन डाउनफॉल की पूरी तैयारी कर ली है और वहाँ पर उस जंग में तुम्हें भी जाना होगा। यह सुनकर मेजर हैरान हो जाता है, क्योंकि उसे कभी भी लड़ाई की ट्रेनिंग नहीं दी गई होती है। वो कर्नल से कहता है, मैं यूएस का एक ऑफिसर हूँ, तुम मुझे ऑर्डर नहीं दे सकते। लेकिन कर्नल उसकी बात को मानने के लिए तैयार नहीं था। जब मेजर यहाँ से निकल रहा होता है तो उसे इलेक्ट्रिक शॉक देकर बेहोश कर दिया जाता है। अगली सुबह केज को एक ऑफिसर लात मारकर उठाता है तो वो देखता है वो उस जगह पर मौजूद है जहाँ पर दुनिया के सभी आर्मी मैन लड़ाई पर जा रहे होते हैं। अब एक ऑफिसर मेजर के पास आता है तो मेजर उसे बताता है, मैं कोई सोल्जर नहीं हूँ, बल्कि ऑफिसर हूँ। ऑफिसर कहता है कि मुझे आपके बारे में सब कुछ पता है। दरअसल पहले कर्नल ने केज के साथ में एक लेटर भी भेजा होता है, जिसमें लिखा होता है कि मेजर भगोड़ा है, वो यहाँ से निकलने के लिए झूठ बोलेगा और बहुत सारे बहाने बनाएगा। मेजर केज की यहाँ पर किसी भी बात को सच नहीं माना जाता। वो ऑफिसर केज को अपने सोल्जर के पास लेकर जाता है और उनसे कहता है, अगर केज यहाँ से भाग गया तो मैं इसके बदले तुम्हारी बैंड बजा दूँगा। अगली सुबह सब सोल्जर जंग में जा रहे होते हैं और सबने एडवांस रोबोटिक सूट पहन रखे होते हैं, लेकिन मेजर केज को इस सूट को चलाना नहीं आता था, क्योंकि उसे इसके बारे में कभी नहीं बताया गया। वो अपने एक साथी से पूछता है, इसे कैसे चलाया जाता है? वो सब उसका मज़ाक उड़ाते हुए कहते हैं कि तुम खुद व खुद इस सूट को चलाना सीख जाओगे। अब ये लोग उस जगह पहुँचते हैं जहाँ पर एलियन से जंग हो रही होती है तो उन पर एलियन हमला कर देते हैं। इसके बाद में सब पैराशूट से ज़मीन पर कूद जाते हैं। वो एलियंस इंसानों को एक एक करके मार रहे होते हैं। तभी केज के साथियों के ऊपर भी एलियंस हमला करके सभी साथियों को मार देते हैं। अब मेजर केज के सामने एक एलियन होता है, वो उस पर फायर नहीं कर पा रहा होता, क्योंकि उसे पता नहीं कि फायर कैसे किया जाता है। इससे पहले कि एलियन उसे मारता, मेजर केज फायर कर देता है और उस एलियन को मार गिराता है। उसके बाद में खुश हो जाता है, क्योंकि मेजर केज ने पहली बार किसी दुश्मन को मारा है, लेकिन उसकी खुशी ज़्यादा देर नहीं रहती। तभी यहाँ पर दूसरा बहुत बड़ा एलियन आ जाता है, जो कि दूसरे एलियन से अलग होता है। जब वो केज को मारने के लिए उसकी तरफ़ आता है तो केज वहीं पर पड़े बम को एलियन के ऊपर फेंक देता है, जिससे वो बड़ा एलियन भी मर जाता है। उस एलियन का सारा ब्लड केज के ऊपर गिर जाता है, जिससे केज की डेथ हो जाती है। और अगले दिन वही ऑफिसर लात मारकर उसे उठाता है, जिसने एक दिन पहले उसे लात मारकर उठाया था। जब केज की आँखें खुलती हैं तो वो देखता है वहाँ पर सब कुछ पहले जैसा ही है। उसे ऐसा लगता है कि वो कोई सपना देख रहा था। जब वो आगे बढ़ता है तो देखता है उसके साथ वही हो रहा होता है जो एक दिन पहले हुआ था। मेजर केज को यहाँ पर कुछ भी समझ में नहीं आता और अगले दिन ये सब जंग लड़ने के लिए चले जाते हैं। वहां भी सब कुछ वैसा ही हो रहा होता है जो एक दिन पहले हुआ था। और केज की एक बार दोबारा से यहाँ पर डेथ हो जाती है और फिर से उसकी आंख उसी जगह पर खुलती है जहां पर उसे ऑफिसर ने लात मारी थी। मेजर केज उठने के बाद में एक ऑफिसर को सब कुछ बताता है, मेरे साथ क्या हो रहा है, वो सब कुछ एक्सप्लेन करता है। लेकिन ऑफिसर केज की किसी भी बात पर यकीन नहीं करता और एक बार केज को फिर से जंग में भेज दिया जाता है। वो अपने सभी साथियों को बचा लेता है क्योंकि उसे पहले से पता था कि आगे क्या होगा। लेकिन एलियंस इतने ज्यादा होते हैं, केज की हर बार डेथ हो जाती है। अब केज कई बार इस जंग में आ चुका है, इसीलिए उसे सब कुछ पता होता है। इसी जंग के मैदान में एक बहुत बड़ी योद्धा होती है जिसका नाम सर्जन टीटा है। और पिछले लड़ाई में जब इंसान एलियन से जीते थे तो उसमें इस योद्धा का बहुत बड़ा हाथ था। ये हर बार केज के सामने मर रही होती है। केज उसे बचाने की बहुत कोशिश करता है। उसे पता था कि कौन सा एलियन कहां से आएगा। ये देखकर सर्जन टीटा हैरान हो जाती है। वो उससे कहती है, इस बार जब तुम उठोगे तो मुझे ढूंढ कर मेरे पास आना। उसके बाद दोनों की डेथ हो जाती है। केज दोबारा से वहीं पर उठता है जहां पर उसे ऑफिसर ने लात मारी थी। वो सर्जन टीटा के पास पहुंचने की कोशिश करता है लेकिन हर बार उसकी डेथ हो जाती है। किसी तरह से वो उसके पास पहुंच जाता है। सर्जन टीटा उसे नहीं पहचानती। जब मेजर उसे बताता है कल जो लड़ाई होने वाली है वहां पर तुमने कहा था कि तुम मेरे पास आना, जिसके बाद वो उसे एक साइंटिस्ट के पास ले जाती है जो एलियंस पर बहुत ही रिसर्च कर चुका था। केज को कुछ भी समझ नहीं आता है। वो उनसे पूछता है, मुझे बताओ मेरे साथ क्या हो रहा है साइंटिस्ट। उसे बताता है कि हम जिन्हें बहुत सारे एलियन समझ रहे हैं वो एक बहुत बड़ा एलियन है। जिस एलियन को तुमने सबसे पहले मारा था उसे अल्फा कहा जाता है, जो सात लाख मिमिक्स के बाद में बनता है। सभी एलियंस का एक दिमाग है जिसे ओमेगा कहते हैं और अल्फा सभी एलियंस के दिमाग से जुड़ा हुआ होता है। ओमेगा के अंदर ऐसी पावर होती है वो दिन को दोबारा से रीस्टार्ट कर सकता है। जब भी कोई एक अल्फा मरता है तो उसका सीधा संकेत ओमेगा को जाता है और ओमेगा दिन को दोबारा से स्टार्ट कर देता है। जब तुमने उसे मारा था उसका ब्लड तुम्हारे ऊपर गिरा, इसलिए तुम उस एलियन से जुड़ गए। ओमेगा को लगता है कि अल्फा मर गया, इसलिए वो दिन को दोबारा से स्टार्ट कर देता है। तभी मेजर कहता है, तुम्हें ये सब कैसे पता? तो सर्जन टीटा उसे बताती है, जो तुम्हारे पास है वो कभी मेरे पास भी था, क्योंकि उसने भी कभी एक अल्फा को मारा था। और वो लोग केज को बताते हैं कि डाउनफॉल से हम इन एलियंस को खत्म नहीं कर सकते, क्योंकि जैसे ही उनका एक अल्फा मरता है तो वो दिन को दोबारा से शुरू कर देते हैं। तो केज उनसे पूछता है, अब मुझे क्या करना होगा? सर्जन टीटा उसे बताती है कि ओमेगा तुम्हें तुम्हारे बीजन्स में दिखेगा और जब वो तुम्हें बीजन्स में दिखे तो तुम मुझे वहां पर ले जाओगे और मैं ओमेगा को वहां पर खत्म कर दूंगी। जब तक तुम्हें बीजन्स नहीं आते तब तक तुम्हें हर रोज मरना होगा। तो मेजर कहता है, वहां पर बहुत सारे एलियंस हैं, मैं वहां से नहीं बच सकता, मुझे तो लड़ना भी नहीं आता। तो सर्जन टीटा कहती है कि मैं तुम्हें लड़ना सिखा दूंगी। दरअसल इन्हें जंग के मैदान से ही निकलना होगा, क्योंकि यहां से किसी ऑफिसर को और ना ही किसी सोल्जर को बाहर जाने की अनुमति है। अब टीटा मेजर केज की ट्रेनिंग को स्टार्ट कर देती है, जहां पर वो बहुत बुरी तरह से जख्मी हो जाता है। मेजर कहता है कि मैं ठीक हूं, तो सर्जन टीटा उसे वार्निंग देती है, अगर तुम कभी भी जख्मी हो जाओ तो तुम्हें अपने आप को मारना होगा, क्योंकि तुम्हारी बॉडी में अगर ब्लड चढ़ा दिया गया तो तुम्हारी सारी शक्तियां खत्म हो जाएगी, यानी ओमेगा से तुम्हारे दिमाग का कनेक्शन टूट जाएगा। अगर ऐसा होता है तो ओमेगा तुम्हारी मौत पर कभी भी दिन को दोबारा शुरू नहीं करेगा। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ, जब मैं जख्मी हुई तो मुझे ब्लड चढ़ा दिया गया, जिससे मेरी पावर खत्म हो गई। यहाँ पर ट्रेनिंग में कई बार वो जख्मी होता है और टीटा उसे मार देती है। यहाँ ट्रेनिंग पर ही उसे विजन्स आना शुरू हो जाते हैं। केज देख लेता है ओमेगा कहाँ पर है। उनके सामने एक ही चैलेंज होता है, किसी तरह से जंग के मैदान से इन्हें बाहर निकलना होगा। ये दोनों वहां से कई बार निकलने की कोशिश करते हैं, लेकिन हर बार सर्जन टीटा की मौत हो जाती है, जिस वजह से बार बार केज अपने आप को मार देता है। ये दोनों कई दिनों से एक साथ है, इसलिए केज को टीटा से प्यार हो जाता है, लेकिन सर्जन टीटा के पास अपनी यादें नहीं होती। एक दिन केज वहां से टीटा को निकाल लेता है। अब ये गाड़ी से जा रहे होते हैं तो उनकी गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो जाता है। तभी ये आगे पैदल जाते हैं और एक घर में हेलीकॉप्टर देखते हैं, लेकिन उसकी चाबी उनके पास नहीं होती। तो केज टीटा से कहता है, तुम घायल हो, तुम थोड़ा सा आराम करो और मैं तुम्हारे लिए काफी बनाता हूँ, फिर हम चाबी ढूंढ कर यहाँ से चले जाएंगे। जब वो उसमें एक शुगर का पैकेट डालती है तो वो उससे कहता है कि तुम दो शुगर के पैकेट डालती हो। ये सुनकर टीटा समझ जाती है हम यहाँ पर कई बार आ चुके हैं और उसे पता चल जाता है कि केज के पास चाबी है। तभी वो उससे चाबी ले जाकर हेलीकॉप्टर में बैठ जाती है। तो केज उससे कहता है, यहीं पास में एलियंस है, जैसे ही तुम हेलीकॉप्टर स्टार्ट करोगी तो एलियंस तुम पर हमला करके तुम्हें मार देंगे। तो वो कहती है, मैं एक सोल्जर हूँ, मेरा काम आगे बढ़ना है, पीछे हटना नहीं, मेरी मौत से तुम्हें क्या फर्क पड़ेगा। तो केज कहता है, अच्छा होता, शायद मैं तुम्हें नहीं जानता। जैसे ही वो हेलीकॉप्टर को स्टार्ट करती है तभी वहां पर एक एलियन आ जाता है। वो उस पर हमला करके उसे घायल कर देता है। टीटा मरने से पहले केज को बताती है कि मेरा मिडिल नेम रोज है। सफर करते टाइम केज ने ही उससे उसका मिडिल नेम पूछा था। तभी यहाँ पर एक दूसरा एलियन आकर केज को मार देता है, जिससे दिन दोबारा से स्टार्ट हो जाता है। केज ने बार बार टीटा को मरते हुए देखा था, इसीलिए वो इमोशनल हो जाता है। तो वो ये तय करता है इस बार अकेला ही जाएगा। वो वहां से हेलीकॉप्टर लेकर निकल जाता है और उसे उस जगह पर पहुंचने के बाद पता चलता है कि वहां पर ओमेगा नहीं है, वहां पर अल्फा है जो उसे मारना नहीं चाहता बल्कि उसके खून को बहाना चाहता है। इससे पहले कि अल्फा उसे मारता, केज खुद को पानी में डुबाकर मार देता है। जब उसकी आंख खुलती है तो वो टीटा और साइंटिस्ट के पास जाकर उन्हें बताता है, जो मुझे विजन्स आए थे वो एक ट्रैप था, वहां पर अल्फा नहीं है। अब कुछ भी इन्हें समझ नहीं आ रहा होता कि ओमेगा कहां पर है। साइंटिस्ट कहता है, मैंने एक डिवाइस बनाया है, अगर वो तुम्हारे अंदर लगा दिया जाए तो हमें ओमेगा के बारे में पता चल जाएगा। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है वो डिवाइस कर्नल के पास है, जिसने जबरदस्ती केज को यहाँ पर भेजा होता है। टीटा और केज किसी तरह से उसके ऑफिस में पहुंच जाते हैं। वो उसे सब कुछ बताते हैं, लेकिन कर्नल उनकी बात पर यकीन नहीं करता। ये किसी तरह से उस डिवाइस को हासिल करके बाहर निकलते हैं। तो कर्नल के कहने पर सारे सोल्जर इन्हें घेर लेते हैं। किसी तरह से टीटा और केज यहाँ से भागने में कामयाब हो जाते हैं। गाड़ी में टीटा केज के वो डिवाइस लगा देती है, जिससे उसे पता चल जाता है ओमेगा कहाँ पर है। तभी उनकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है, जिसमें केज घायल हो जाता है। जब बो आंखें खोलता है तो बो अस्पताल में होता है और उसकी बॉडी में ब्लड चढ़ा दिया जाता है। इसका मतलब है उसकी सारी शक्तियां खत्म हो चुकी हैं। टीटा वहां पर पहुंचकर केज को मारने वाली होती है तो वो कहता है कि मेरी शक्तियां खत्म हो गई हैं। ये दोनों अस्पताल से निकलकर उन्हीं साथियों के पास में जाते हैं जिनके साथ में केज जंग पर जाया करता था। केज उन्हें सब बातें बताता है, लेकिन वो केज की बातों को सच नहीं मानते। तभी वहां पर टीटा आती है, जो इन सब सोल्जर की रोल मॉडल है। इसके बाद में ये सब सोल्जर केज और टीटा का साथ देने के लिए तैयार हो जाते हैं। ये सब उस जगह पर पहुंच जाते हैं जहां पर ओमेगा है उनके सामने एलियन की बहुत बड़ी सेना होती है। ये उन पर लगातार फायरिंग करते हुए आगे बढ़ते हैं, जिसमें सभी सोल्जर मारे जाते हैं। लड़ाई में केज और टीटा ही बचते हैं। यहाँ पर एक अल्फा होता है जो ओमेगा की रक्षा करने के लिए बना होता है। ओमेगा पानी के अंदर होता है। टीटा कहती है कि मैं उस तरफ भागूंगी और जैसे ही अल्फा मेरे पीछे भागे तुम पानी में कूद कर ओमेगा को खत्म कर देना। और तब टीटा दूसरी तरफ भागना स्टार्ट कर देती है। अल्फा टीटा के पीछे भागता है तो केज पानी में कूद कर ओमेगा पर ब्लास्ट कर देता है। इस ब्लास्ट में ओमेगा मारा जाता है और जब केज की आंखें खुलती हैं तो वो दो दिन पीछे आ चुका होता है। जब वो कर्नल से मिलने जा रहा होता है तो वहां पर न्यूज में दिखाया जाता है कि पेरिस में एक ब्लास्ट होने के कारण सारे एलियंस अपने आप मर रहे हैं। यह ब्लास्ट केज और टीटा ने मिलकर किया होता है। इसके बाद बो टीटा से मिलने के लिए उसी जगह पर जाता है जहां पर बो उसे डेली मिलती थी। वो उसे नहीं जानती, इसलिए बो उसके साथ हमेशा की तरह रूडली बात करती है। लेकिन टीटा को देखकर केज के होठों पर मुस्कुराहट आ जाती है, क्योंकि वो उससे प्यार करता था। इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है।